Welcome to my channel. इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। हमारे पास क्या क्वेश्चन है? Four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z. तो हमारे पास क्या है, हमने क्या करना है, इसको फैक्टराइज करना है। तो हम यहाँ से सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर लिख लेते हैं यूजिंग आइडेंटिटी। आइडेंटिटी के थ्रू हमने इसको सॉल्व करना है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं using identity. Using identity, identity इसमें कौन सी यूज़ करनी है, x plus y plus z का हमारे पास यहाँ पर स्क्वायर है, ठीक है, is equal to x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x, ठीक है, ये इसके इक्वल होता है। जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है ना, a square plus two a b plus b square, इसी तरह x plus y plus z का होल स्क्वायर का फॉर्मूला हमारे पास यहाँ पर ये ओपन होता है। फिर जब ये इसके इक्वल होता है तो ये भी इसके इक्वल होगा, ठीक है, तो हम ये भी कह सकते हैं we can say that, we can say that कि जब ये इसके इक्वल है तो ये भी इसके इक्वल है, तो इसको पहले लिख लेते हैं और इसको बाद में लिख लेते हैं, ठीक है। X square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x is equal x plus y plus z का होल स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि ये जो है इसके इक्वल है, ऐसे ही है, हम यहाँ पर लिख लेते हैं ये सारा, ठीक है, four x square plus nine y square plus sixteen z square है plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z is equal किसके इक्वल हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर हमने इसको इसके अकॉर्डिंग ये इस तरह बना लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है तो हमारे पास यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर है, तो अगर हम इसका होल स्क्वायर लिखें तो टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना, टू एक्स स्क्वायर जो है होल स्क्वायर वो फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल है। फिर आगे हम लोगों ने यहाँ पर प्लस वाई स्क्वायर है तो यहाँ पर नाइन वाई का हो नाइन वाई का स्क्वायर है, तो अगर हम थ्री वाई का होल स्क्वायर करें तो कर सकते हैं, यस हम यहाँ पर थ्री वाई का होल स्क्वायर कर लेंगे, वो किसके इक्वल होता है, नाइन वाई स्क्वायर के इक्वल। फिर हम यहाँ पर लिख लेते हैं प्लस, और यहाँ पर अब सिक्सटीन जी स्क्वायर है और यहाँ पर हमारे पास क्या है, जी स्क्वायर है, तो हम यहाँ पर अगर फोर जी का होल स्क्वायर करें तो हम कर सकते हैं माइनस फोर जी का होल स्क्वायर कर लेते हैं, बताती हूँ क्यों, ठीक है, क्योंकि आगे हमारे पास यहाँ पर माइनस है इसलिए तो हम लोगों ने यहाँ पर माइनस फोर जी का होल स्क्वायर कर लेना, यहाँ पर प्लस ही आएगा, यहाँ पर आपके पास क्या आना, प्लस ही आना, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और ये जी स्क्वायर और फिर अच्छा हाँ ये एक्स स्क्वायर है, ये वाई स्क्वायर, ये जी स्क्वायर की इक्वल ऐसे, ठीक है। और हम लोगों ने यहाँ पर प्लस ही लगाना है, इधर माइनस लगा दिए, ये आगे माइनस है ना इसलिए, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, आगे ये कर लेते हैं कि टू एक्स वाई है ना, तो क्या आ जाएगा हमारे पास प्लस और टू एक्स वाई फॉर्मूले के अकॉर्डिंग टू एक्स वाई है, तो हम लोग यहाँ पर इसको लिख लेते हैं ब्रैकेट में टू है। और मैंने अभी आपको कहा, क्या कहा है, ये एक्स है हमारे पास ऐसे ही है, ये वाई है और यहाँ पर ये जी है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर टू एक्स वाई है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू मल्टीप्लाई एक्स हमारे पास अब क्या है टू एक्स, तो हम यहाँ पर टू एक्स लिख लेते हैं। और यहाँ पर हमारे पास वाई क्या है थ्री वाई, तो हम यहाँ पर थ्री वाई लिख लेते हैं। और अगर इनको मल्टीप्लाई करें तो ये इसके इक्वल होता है ट्वेल्व एक्स वाई के, तो टू टू ज़ार फोर और फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व और सात एक्स वाई एस होता है। आगे क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस का साइन ही आ जाएगा, और यहाँ पर हमारे पास टू वाई जी है तो हम यहाँ पर टू ही लिख लेंगे। वाई हमारे पास क्या है, वाई थ्री वाई है तो थ्री वाई लिख लेते हैं, सॉरी इसको भी ब्रैकेट में कर ही लेते हैं, ठीक है, टू इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं टू, और यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन लगा लेते हैं, मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है, टू मल्टीप्लाई। अब हमारे पास क्या है, टू वाई जी हमने लिखना है, तो टू का टू, वाई हमारे पास क्या है थ्री वाई, और हमारे पास जो जी है वो क्या है माइनस फोर जी, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई माइनस फोर जी, और यहाँ पर जगह नहीं है, यहाँ पर नीचे लिख लेते हैं। आगे है हमारे पास प्लस टू जी एक्स, तो टू का टू आ जाएगा, और जी हमारे पास क्या है, यहाँ पर भी सॉरी ब्रैकेट यहीं पे आनी है, ठीक है, ये मल्टीप्लाई का साइन है, तो टू मल्टीप्लाई, अब जी हमारे पास क्या है माइनस फोर जी, तो यहाँ पर माइनस फोर जी लिख लेते हैं, और एक्स हमारे पास क्या है टू एक्स, तो यहाँ पर टू एक्स लिख लेते हैं। समझ आया यहाँ तक आपको? दोबारा बता देती हूँ एक दफ़ा। यहाँ पर देखें कि हमने आइडेंटिटी को उसको यूज़ करना है कि जब ये इसके इक्वल होता है तो ये भी इसके इक्वल हो सकता है, ठीक है। तो हमने इसको पहले लिख लेना है और देन इसको लिख लेना है। अब हमने इसको जो है हमारे पास क्वेश्चन जो है जिसको फैक्टराइज करना है उसको यहाँ पर लिख लेना है और इसको उसके अकॉर्डिंग बना लेना है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर था तो हम लोगों ने यहाँ पर किया इसकी इसका होल स्क्वायर कर दिया, इसी तरह ये इसका होल स्क्वायर कर दिया, इसका होल स्क्वायर कर दिया और देन इसको सेपरेट कर लिया कि हमें टू एक्स वाई में चाहिए था, तो हम लोगों ने इसको सेपरेट कर लेना है कि ट्वेल्व एक्स वाई बन जाए। तो फिर आपके पास ये क्या है एक्स है, ये वाई है और ये z है, और फिर आपने टू एक्स वाई बनाना है तो टू फॉर्मूले का आ गया, और एक्स हमारे पास टू एक्स है, ठीक है, और वाई हमारे पास क्या है थ्री वाई है। इसी तरह टू वाई जी है तो टू का टू आ जाएगा, और वाई हमारे पास थ्री वाई है और जी हमारे पास क्या है माइनस फोर जी। इसी तरह टू जी एक्स है तो टू का टू आ जाएगा और जी हमारे पास माइनस फोर जी और एक्स हमारे पास टू एक्स है, ठीक है, यहाँ पर ये हो गया। अब आगे हम क्या लिखेंगे, इसको यहाँ पर क्लोज़ कर लेंगे। ये क्लोज़ कैसे हो जाएगा, ये किसके इक्वल है सारा, x plus y plus z का होल स्क्वायर के इक्वल है, तो एक्स हमारे पास टू एक्स है, ठीक है, और वाई हमारे पास थ्री वाई है, और हमारे पास जो जी है वो क्या है माइनस फोर जी।
और यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास होल स्क्वायर, ठीक है। समझ आया? ये सारा हमारे पास हम लोगों ने क्या किया, इसको जो है इसके इक्वल कर लिया, ठीक है, इसके हिसाब से सारा लिख लिया। फिर अब जो ये है ये इसके इक्वल है, तो हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा, x plus y plus z का होल स्क्वायर हमने बनाना है, तो एक्स हमारे पास टू एक्स है प्लस और वाई हमारे पास थ्री वाई है, और यहाँ पर प्लस का प्लस आ जाएगा, और यहाँ पर हमारे पास जो है जी है वो क्या है फोर जी के इक्वल है, माइनस फोर जी के इक्वल है, इक्वल है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर लिख लिया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, टू इसको दो दफ़े होल स्क्वायर है ना, तो इस तरह लिख लेंगे two x plus three y minus four z, और यहाँ पर इसको लिख लेंगे two x plus three y minus four z, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर था तो इसलिए हम लोगों ने इसको टू टाइम्स लिख लिया। समझ आया? होप सो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video, take care. तो ये यहाँ पर ये याद रखना हमने मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है, सही है।